Welcome to Kashmir food fusion. हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें। आज हम आपके लिए लाए हैं स्पेशल रिक्वेस्ट पे कश्मीर की फेमस mutton curry या गंड माज, mutton एंड Onion. ये काफ़ी ज़्यादा फेमस है कश्मीर में and it's a go to recipe. आप ये रेसिपी ज़रूर देखिएगा, इजी है बनाना लेकिन काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। हमने यहाँ पे यूज़ किया है mutton one and half K G, डेढ़ किलो मांस। फिर यूज़ किया है हमने Onion हाफ़ के जी और किलो गंड। ये हमने किया है इतने प्याज यूज़, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिर हमने लिया है Mustard Oil या कशुर तेल। साथ में बाकी स्पाइसेस है Red Chili Powder, वाजल मरचवांगन, सॉल्ट, नून, Turmeric, leather, Fennel Seed Powder, Kashmiri में बादान, Cumin सीड्स, ज़्यूर, Ginger Powder, शोंट, Black Cardamom, बुडोल, Green Cardamom, निचोल, Cinnamon एंड क्लोव्स, दालचीनी रौंग। फिर यूज़ किया है हमने Ginger Garlic Paste. सबसे पहले Mutton को वॉश करने के बाद प्रेशर कुकर में डाल देंगे और उसको कवर करेंगे पानी से इतना कि Mutton कवर हो जाए। फिर उसमें डाल देंगे हम Ginger Garlic Paste के दो चम्मच, दो छोटे चम्मच, टू टीस्पून। तो दो चम्मच Ginger Garlic Paste डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे कुछ और स्पाइसेस। पहले नमक डाल देंगे एक छोटी चम्मच, फिर डाल देंगे हम इसमें दालचीनी की स्टिक एक या आधी, फिर डाल देंगे आप इसमें क्लोव्स या लौंग पाँच, फिर डाल देंगे इसमें हम Green Cardamom छोटी इलायची दो, Black Cardamom बड़ी इलायची एक। अब आप लिड को क्लोज़ करेंगे और दो विसल्स तक कुक करेंगे ताकि Mutton स्टॉक निकल जाए। दो विसल्स के बाद ओपन करेंगे आप और Mutton को अलग रखेंगे और मांस रस या Mutton स्टॉक को सेपरेट करके रख देंगे। अब Mustard Oil लेंगे हम एक प्रेशर कुकर में और गर्म होने के बाद, स्मोक निकलने के बाद इसमें हम डाल देंगे ज़ीरा, पहले एक छोटी चम्मच, फिर साथ में एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, एक दालचीनी की स्टिक, एक लौंग और हल्का सा सौते करेंगे आप इन स्पाइसेस को। और फिर डाल देंगे आप प्याज चॉप किए हुए, आधा किलो है ये प्याज गंड, ये हमने लिया है आधा किलो, इससे करी का फ्लेवर अच्छा आता है। फिर डाल देंगे हम इसमें नमक एक छोटी चम्मच और इसको गोल्डन ब्राउन जब ये हल्का हो जाएगा तब तक फ्राई करेंगे। फिर डाल देंगे पानी बहुत कम ताकि स्पाइसेस जो हम डाल रहे हैं लाल मिर्च वो जले ना। तो ये देखिए लाल मिर्च हम डाल देंगे दो छोटी चम्मच। इस स्टेज पे जब हम लाल मिर्च ऐड करेंगे जो प्याज है वो हल्के से ब्राउन होने लगे हैं, ये देखिए उतने नहीं है फुल ब्राउन। फिर आप जब लाल मिर्च ऐड कर देंगे उसके साथ ही ये फ्राई होते जाएंगे और पानी की वजह से जलेंगे भी नहीं। तो लाल मिर्च और प्याज एक साथ तेल पे फ्राई हो रहे हैं। और फिर डाल देंगे आप इसमें मीट जो हमने सेपरेट करके रखा था Mutton स्टॉक में से।
तो मीट भी इसी के साथ फ्राई करेंगे हम, इसे अच्छा फ्लेवर भी आएगा मीट में और कलर भी। तो जो प्याज है वो अभी फुल्ली डन भी नहीं होते हैं, थोड़े क्रंची होते हैं और साथ में ही जब फ्राई करते हैं हम लाल मिर्च को भी मीट को भी तो अच्छा फ्लेवर आता है। फिर डाल देंगे हम इसमें आधी छोटी चम्मच Ginger Garlic Paste. आप डाल सकते हैं Mutton स्टॉक का एक चम्मच या तो डाल सकते हैं सीधे पानी भी। फिर डाल देंगे बाकी स्पाइसेस जैसे Ginger Powder आधी छोटी चम्मच, हल्दी एक छोटी चम्मच और फिर डाल देंगे हम इसमें Fennel Seed या सौंफ का पाउडर बादाम एक छोटी चम्मच। अब सारे स्पाइसेस इसमें जा चुके हैं, अब हम इनको फ्राई करेंगे। ये देखिए एक साथ फ्राई कर रहे हैं हम इनको अब प्याज और मीट के साथ। कलर भी इसमें आ जाएगा अच्छा। और फिर डाल देंगे हम जो इसमें Mutton स्टॉक निकला था या माजरा स्टार्ट में वो सेपरेट करके रखा था, वो डालने के बाद लिड क्लोज़ करेंगे आप प्रेशर कुकर की और इसको दो से तीन विसल या जब तक Mutton कम्प्लीटली तैयार हो जाए तब तक इसको कुक करेंगे। फिर लिड ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं जो gande maaz है वो तैयार है। ये काफ़ी क्विक एंड ईजी रेसिपी है, लेकिन अगर इन स्टेप्स में फ़ॉलो की जाए तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो आप इनको ऐसे ही फॉलो कीजिएगा, इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छी बनेगी। इसको राइस के साथ खाया जाता है, हॉट स्टीम्ड राइस के साथ, और इसको सर्व किया जाता है गरम गरम।